भारतीय टीम ने दुनिया को एक से एक बढ़कर बल्लेबाज दिए हैं। इनमें सुनील गावस्कर, कपिल देव, सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, महेंद्र सिंह धोनी, virat kohli और रोहित शर्मा शामिल हैं। टीम इंडिया की बल्लेबाजी सारी दुनिया में सबसे मजबूत मानी जाती है, लेकिन न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले t20 मैच में टीम इंडिया की बल्लेबाजी बुरी तरह से फ्लॉप नजर आई। आइए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, यदि आप भी इंडियन cricket टीम के ज़बरदस्त फ़ैन हैं तो अपने प्यारे हाथों से वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जी हां दोस्तों, यहीं पर ईशान किशन सिर्फ चार रन बनाकर ही आउट हो गए। वहीं शुभमन गिल ने सात रन बनाए। तीसरे नंबर पर उतरे राहुल त्रिपाठी अपना खाता तक नहीं खोल पाए। इसी वजह के बाद में आने वाले बल्लेबाजों पर दबाव बढ़ गया और टीम इंडिया की बल्लेबाजी ताश के पत्तों की तरह बिखर गई और भारतीय टीम को मैच 21 रनों से गंवाना पड़ा। पहले मैच में भारतीय गेंदबाजों और बल्लेबाजों ने बहुत ही खराब खेल दिखाया। अब दूसरा t20 मैच लखनऊ के मैदान पर खेला जाएगा। इस मैच में कप्तान hardik pandya प्लेइंग 11 में सबसे बड़े बदलाव कर सकते हैं। टीम इंडिया इस मैच को जीतकर सीरीज में बराबरी हासिल करना जरूर चाहेगी। दोस्तों।